Everyone, welcome to Growskills. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास सेकंड के English grammar worksheet. So friends, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है इसमें, underline the pronouns in the following sentences. जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि प्रोनाउंस क्या होते हैं, जो हम नाउन के प्लेस पर लगाते हैं, जैसे he, she, it, they, you, we, ठीक है। तो वही हमें क्या करना है, सर्च करके अंडरलाइन करना है। फर्स्ट है इसमें he teaches me English very well. तो ही क्या हो गया इसमें, प्रोनाउन। मी भी इसमें pronoun. We shall play with football, we. Where is she going, यहाँ पर प्रोनाउन क्या होगा, where and she. Next, this is his book. This क्या हो जाएगा, प्रोनाउन, और his also pronoun. Next question, match the following with adjectives. यहाँ पर हमें मैचिंग करनी है, एडजेक्टिव्स को मैच कराना है सेंटेंस के हिसाब से। द मैंगोज आर, क्या आना चाहिए, the mangoes are sweet. Rohan is, Rohan is naughty. The water is, the water is cold. The horse is, the horse is white. The prince is, the prince is happy. This man is gentle. इस तरीके से। तो ये सभी क्या है, एडजेक्टिव्स हैं। एडजेक्टिव्स भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। एडजेक्टिव्स होता है जब हम किसी भी नाउन या प्रोनाउन की क्या बताते हैं, विशेषता बताते हैं, उसकी क्वालिटी बताते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स। यहाँ पर हमें इज, एम, आर फिल करना है। फर्स्ट है इसमें द बर्ड्स डैश फ्लाइंग, क्या आना चाहिए, the birds are flying. I dash an officer, I am an officer. The bell dash ringing, the bell is ringing. She dash my teacher, she is my teacher. Next आता है रीअरेंज द फॉलोइंग सेंटेंसेस। हमें इसमें क्या करना है, सेंटेंस को अरेंज करना है। जैसे इसमें हम करेंगे ही, उसके बाद इज माय फादर, इस तरीके से। उसके बाद जोया fell down. हम सेंटेंस कैसे बना रहे हैं? हम पहले सब्जेक्ट यूज़ कर रहे हैं, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब या फिर वर्ब यूज़ कर रहे हैं और फिर क्या यूज़ कर रहे हैं? ऑब्जेक्ट। ठीक है, द स्टार्स इन ट्विंकल हमें कैसे पता लगेगा? ये हमारा सब्जेक्ट हो गया। The stars twinkle in the sky. Next यहाँ पर हम लिखेंगे आई लर्न एट होम, इस तरीके से। नेक्स्ट आता है मेक सेंटेंसेस। बच्चों को क्या करना है, कुछ वर्ड्स देकर उनसे सेंटेंसेस भी बनवाने हैं, उनको सिखाना है कि हम कैसे लिखेंगे। जैसे रन है तो इसका लिखेंगे ही रन फास्ट। ठीक है, उसके बाद ही टेक्स ब्रेकफास्ट। यहाँ पे आगे हम और भी लिख सकते हैं, जैसे he takes breakfast in the morning. तो इस तरीके से बच्चों को सिखाना है। नेक्स्ट आता है ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश। यहाँ पर हमें इसको ट्रांसलेट करना है, जैसे पृथ्वी हमारा घर है तो क्या आना चाहिए? The earth is our home, इस तरीके से। वे तारे हैं, वे के लिए क्या होता है? दोज, दोज आर स्टार्स. ठीक है, नेक्स्ट है मैं एक खिलाड़ी हूँ, तो क्या आना चाहिए? मैं का क्या हो जाएगा? I, I am a player. मैं उसका भाई हूँ, इसका क्या होना चाहिए? I am his brother. उसका के लिए हिज लगाया हमने, I am his brother. Next आता है फिल इन द ब्लैंक्स। यहाँ पर हमें वॉज और वर का यूज करना है, तो कैसे करेंगे? He dash your friend, he के साथ was, he was your friend. They के साथ क्या आता है? Plural, they were, they were friends. You dash in the park, you के साथ were, you were in the park. The cat was under the table. यहाँ पर हमें सिंगुलर और प्लूरल का ही ध्यान रखना है, तो इजीली हम वॉज और वर लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Convert into negative sentences. He was a doctor, क्या आना चाहिए इसका? He was not a doctor. जब भी हम नेगेटिव सेंटेंस बनाते हैं तो हम यहाँ पर वॉज, वर, इज, एम जो भी लगा होगा हम उसके साथ ही नॉट लगाते हैं, तो वो नेगेटिव में कन्वर्ट हो जाता है। You were a student, you were not a student, इस तरीके से। सेम ऐसे यहाँ पर करना है। She was my friend, she was not my friend. Last one is I was in the room, I was not in the room. इस तरीके से हमें नेगेटिव सेंटेंस बच्चों को सिखाने हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी क्लास सेकंड की इंग्लिश ग्रामर वर्कशीट। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।